नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज एक और बड़ी अपडेट अपन जानने वाले हैं और एक बड़ी अपडेट आ रही है आरआरबी की तरफ से। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, check your application status RRB nursing superintendent. तो जिन्होंने भी आरआरबी नर्सिंग सुपरिंटेंडेंट का फॉर्म अप्लाई किया है वो अपना एप्लीकेशन स्टेटस जो है वो देख सकते हैं। तो वो आपको कैसे क्या चेक करना है, मैं आपको पूरी प्रोसेस जो है, जो स्टेप्स है वो आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आपको वन बाय वन करके जो भी स्टेप्स मैं यहाँ पे बता रहा हूँ वो आपको फॉलो करनी है, अप्लाई करनी है और आप अपना जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जैसे कि यहाँ पे एक लिंक जो है वो आप सभी के पास पहुँच गया होगा और लिंक को ओपन करने से पहले यहाँ पे एक क्वेश्चन आप लोगों को दिया गया था और क्वेश्चन में यह कहा गया था कि किसी को RRB application form status check करने में परेशानी आ रही है क्या। तो यहाँ पे काफ़ी कैंडिडेट्स यानी कि 52% ने कहा है यस, यानी कि इनको एप्लीकेशन फॉर्म स्टेटस चेक करने में परेशानी आ रही है। बाकी 48% ने कहा है कि नो, मतलब इनको कोई दिक्कत नहीं आ रही है। तो जिनको दिक्कत आ रही है उनकी दिक्कत भी अपन सॉल्व कर लेते हैं। अगर आपकी दिक्कत फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। देखिए यहाँ पे अपन चलते हैं इस ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, यानी कि जो लिंक आपको दिया गया है, जहाँ पर भी आपको मिला है लिंक, चाहे टेलीग्राम हो, चाहे व्हाट्सअप हो, चाहे कहीं भी आ, कहीं से भी आपको ये लिंक मिल चुका होगा। नहीं मिला है तो आप टेलीग्राम पे जाइएगा, नर्सिंग चैलेंजर्स सर्च कीजिएगा और हमारे चैनल के अंदर ऐड हो जाइएगा। तो चलिए इस लिंक को ओपन करते हैं और पूरी प्रोसेस समझते हैं। जैसे ही आप इस लिंक को ओपन करेंगे, यहाँ से आपको साइन इन यानी कि लॉगिन आपको करना होगा। ये ऑफिशियल वेबसाइट जो है आरआरबी की आ चुकी है और यहाँ पे सबसे पहले आपको डिटेल्स फिल करनी होगी, उसके बाद में आपको यहाँ से लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पे क्या-क्या आपको फिल करना है वो देख लीजिए। Mobile number and email address. आप यहाँ पे अपने मोबाइल नंबर जो भी आपने फॉर्म भरते समय डाले हैं वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे फिल कीजिएगा। उसके बाद में पासवर्ड यहाँ पे फिल कीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको I am not a robot पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका राइट का मार्क जो है वो आ जाएगा और उसके बाद में आपको क्या कर देना, लॉगिन कर देना है। यहाँ पे एक ऑप्शन और आ रहा है फॉरगेट पासवर्ड। फॉरगेट पासवर्ड आपको कब करना है, ऐसी कंडीशन आ जाए आपके सामने कि आपको आप अपने जो पासवर्ड है वो आपको भी याद नहीं है और जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है उनको भी याद नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में आप फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। अगर आपको पता है पासवर्ड, नहीं पता है तो आप जहां से आपने फॉर्म फिल करवाया है उनसे आप पूछ लीजिएगा। तो उस कंडीशन में आप फॉरगेट पासवर्ड मत करना। अगर फिर भी आपको दिक्कत आ रही है, यानी कि उनको भी पासवर्ड पता नहीं है, आपको भी पता नहीं है, तो आप फॉरगेट पासवर्ड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मेरे पास एक स्टूडेंट की डिटेल आई है, तो उसी डिटेल से मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे आप एप्लीकेशन स्टेटस जो है वो आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डिटेल फिल कर लेता हूँ, तब तक के लिए यहाँ पे मैं पॉज कर लेता हूँ।
तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने जिस कैंडिडेट ने मेरे को आईडी और पासवर्ड भेजे थे उसकी डिटेल मैंने यहाँ पे डाल दी है और उसको भी मैंने बता दिया है कि ये आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो प्रोविजनली एक्सेप्टेड है, यानी कि आप एग्ज़ाम में बैठने के लिए तैयार है। तो देखिए जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने ऐसे तीन इंटरफेस आ जाएंगे। जनरल इंस्ट्रक्शन, जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे आपके सामने होगा, उसके स-, उसके बाद में आएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन, उसके बाद में आएगा एप्लीकेशन हिस्ट्री। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन से तो अपने को कोई लेना देना नहीं है, यानी कि ये तो कंप्लीट हो चुका है। जनरल इंस्ट्रक्शंस आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं अगर आपका मन हो तो, अदरवाइज आपको यहाँ पे सीधा चलना है एप्लीकेशन हिस्ट्री के ऊपर। और जो भी कैंडिडेट यहाँ पे लॉगिन करेंगे उनकी फ़ोटो यहाँ पे आपको विजिबल होगी। तो यहाँ पे जिस कैंडिडेट की ये आईडी है उस कैंडिडेट की यहाँ पे फ़ोटो जो है विजिबल हो रही है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, डायरेक्टली आपको एप्लीकेशन हिस्ट्री पे चलना है। एप्लीकेशन हिस्ट्री पे जाने के बाद में यहाँ पे आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके सामने जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपके सामने आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे पोस्ट नेम आ जाए, पोस्ट नेम आ जाएगा। उसके बाद में आपका एप्लीकेशन स्टेटस आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे प्रोविजनली एक्सेप्टेड, यानी कि इसका जो एप्लीकेशन स्टेटस है वो क्या है, प्रोविजनली एक्सेप्टेड है। पेमेंट स्टेटस भी यहाँ पे सक्सेसफुल है। यहाँ पे और क्या आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे देखिए, देख लीजिएगा व्यू एप्लीकेशन, यानी जो आपने फॉर्म फिल किया है वो पूरी की पूरी प्रोसेस जो है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। ये आपकी तीसरी आंख है, यानी तीसरी आंख को आप जब ओपन करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका पूरा बायोडाटा जो आपने फॉर्म फिल करते समय भरा था वो सब कुछ यहाँ पे आप देख पाएंगे। और यहाँ से अपना अगर आपने जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपने अगर प्रिंट नहीं कर रखा है तो वो आप यहाँ से कर भी सकते हैं। तो यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म देख सकते हैं और यहीं पर आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो एक छोटी सी प्रोसेस है, बिल्कुल छोटी सी प्रोसेस है और इस प्रोसेस के थ्रू आप अपना खुद का एप्लीकेशन स्टेटस जो है वो आप चेक कर सकते हैं। तो एक बिल्कुल छोटी सी प्रोसेस थी और जैसे ही आप एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर लेते हैं उसके बाद में आप यहाँ से जो है आप लॉग आउट जो है यहाँ से आप कर सकते हैं, यानी जो अपनी फ़ोटो है वहाँ पे आप जब क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपके पास में लॉग आउट का यहाँ पे सिंबल आ जाएगा, मतलब लिखा हुआ आ जाएगा, यहाँ से आपको लॉग आउट कर देना है। तो ये एक बिल्कुल सिंपल सी और छोटी सी प्रोसेस है। फिर भी अगर आपको कहीं दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी जिनके पासवर्ड का कोई इश्यू हो तो वो मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको पासवर्ड नहीं मिलते हैं और नहीं आपके पास में लिखे हुए हैं, ना ही आपको याद है, उस कंडीशन में आप फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। तो जैसे ही आप लॉग आउट करेंगे आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो कुछ इस प्रकार से आपको विजिबल हो जाएगी। तो ये बिल्कुल एक छोटी सी प्रोसेस थी जो मैंने आपको बता दी है। बाकी आगे अपने जल्द ही जो सेशंस है वो स्टार्ट हो जाएंगे। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेंगे। अभी एक बहुत ही गजब की पीडीएफ जो है वो तैयार हम कर रहे हैं। सिस्टमेटिक क्वेश्चंस जो है, एमसीक्यूज है, वो हम निकाल रहे हैं। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो सारे के सारे हम निकाल रहे हैं और जिनको कोई दिक्कत आए इस एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर तो वो देखिए यहाँ पे एक वेबसाइट लिखी हुई है और यहाँ पे मोबाइल नंबर लिखे हुए हैं, इन पे आप बात भी कर सकते हैं और इस मेल पे आप अपनी जो प्रॉब्लम है वो भी आप शेयर कर सकते हैं, उसका सोल्यूशन वो वहाँ से कर देंगे। तो ये थी एक छोटी सी प्रोसेस जो आपको आपका एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने में मदद करेगी और अपने साथी लोगों को आप शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि वो भी अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सके। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा और अपनी तैयारी बेस्ट से बेस्ट करते रहिएगा। Thank you so very much.